चलिए दोस्तों आज की रेसिपी होने वाली है मीठी चटनी यानि की इमली की चटनी जिसको हम सोट भी बोलते हैं और वो हर्लवाईयों की तरह से कितनी ही जल्दी बनेगी बहुत ही खास स्पेशल तरीके से और जो जटपट से बनेगी और जिसको आप ठंडा करके कांच की बॉटर में भरके एक महिने तक स्टोर भी कर सकते हैं तो चलिए बनाते हैं फिर देखते हैं क्या चाहिए उसके लिए में तो नमस्कर दोस्तों स्वागत आपका गीता की रशोई में तो आज हम बनाने वाले हैं इमली की खटी मीठी चटनी जिसको आप सोट भी बोलते हैं तो बहुत आसान है उसको बनाना जिन लोग को आती है उन लोग के लिए भी बहुत अच्छी है और जिन लोग नहीं जानते हैं बनाना तो उन लोग के लिए स्पेशल है जो घर पे ही बहुत आसान तरीके से बन सकती है और बहुत जल्दी यह इमली है जो बिना गुटली की है जिसको मैंने एक घंटा पहले अच्छे से भिगो के रख दिया था आप देख रहे हैं यह बिना गुटली वाली है और साथ में लिए हैं हमने चीनी मेरी इमली जादा है तो चीनी अपने हिसाब से डाल लगबग मैंने मेरा छोटा गिलास है तो मैंने एक गिलास लगबग ली है मतलब अगर कटोरी के हिसाब से मापेंगे तो लगबग डेट कटोरी जितनी है और यह लिया है हमने लगबग आदि चमच नमक 1-4 जितना काला नमक 1-4 जितना सोंट पाउडर जो अद्रक का पाउडर होते हैं लगभग आधी चमज भुना जीरा पाउडर और लगभग एक चमज जितना धन्या पाउडर और लगभग आधी चमज जितना लाल मेच और ये है हमारी आधी चमज हिंग तो ये सब समान हमको चाहिए चटनी बनाने के लिए और हमारी चटनी जल्दी से बनके त्यार हो जाएगी सबसे पहले हम क्या करेंगे जो हमारी इमली भीगोई हुई है इसको हम मिक्सी में अच्छे से ग्राइंड करनेंगे छोटे जार में जिससे बनने में बहुत जल्दी बन जाएगी अगर आप चाहे तो चणी में स्टील की चणी हो तो उससे छानत के भी कर सकते हैं तो मैं इसको पीस लेती हूँ पीसने से बहुत इजी रहता है तो अभी पीस के फिर में आपको दिखाती हूँ तो आप देखे, पूरी इमली को मैंने अच्छे से ग्राइंड कर लिया है, अब हम इसको कड़ाई में ले रहते हैं, इसी जार में लेंगे थोड़ा पानी, और इसको पूरा अच्छे से निकाल लेंगे सारा पल को, इसमें से भी हमने निकाल लिया है, इसमें से भी हमने निकाल लिया है, अब हम करेंगे गैस को ओन, और इसको उबलने देते हैं, तो देखें, इमली हमारी पक रही है, जैसे ही उबला आएगा, तो हम गैस को कर देती हूं पहले में स्लो, और ये सारे मसाले हम इसमें डाल देंगे, अब हम इसको अच्छे से पकाएंगे, जब तक हमारी चीनी अच्छे से घुल नहीं जाए, और उसके बाद हम दिलवाएंगे एक दो उबाले, ये घर की चटनी पिसी बहुत ही जल्दी और बहुत ही बढ़िया बन के तेयार होती है, आप महीने तक इसको यूज कर सकते हैं, जैसे ये ठंडी हो जाए, आप इसको जार में भरके फ्रीज में रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी खराब नहीं होती हैं, और आप इसको किसी भी चीज के साथ इंजोई कर सकते हैं, पकोडों के साथ, भजिया के साथ, पूरी के साथ, समोसे के साथ, जिसके साथ भी आप इंजोई करना चाहें, दई भलों में, भेल में, चाट पकोडी में, अब सब चीज के साथ ये चटनी बहुत ही बढ़िया लगती है, और इससे सब चीज का टेस्ट बहुत ही अच्छा हो जाता है, आप देख रहे हैं, जैसी हमने मसाले और चीनी डाली, इसका कलर एकदम से चेंज हो गया है, और बहुत ही बढ़िया लगती है, और बनने के बाद, ठंडा होने के बाद, आप इसमें चाहें, तो जो खर्बूजे के भी जाते हैं, जिसको लोग मगज भी बोलते हैं, वो भी डाल सकते हैं, जैसे शादियों में डालते हैं, हलवाई लोग, और अगर आप सर्व करने के समय इसमें फूट भी डाल सकते हैं, जैसे की शादियों में केला डालके मिलाते हैं, तो आप ऐसा भी डाल सकते हैं, पर केला आपको जब भी डालना है, सर्व करने के समय डालना है, केला डालके रखना नहीं है, नहीं तो चटनी हमारी जल्दी खराब हो जाती है, तो इस चीज इसका आप खास ध्यान रखें, केला, फूट कभी भी डाल के चटनी में रखें नहीं, जिस समय आपको सर्व करना है, उसी समय डाल के इसमें मिलाएं, देखें उबाला आगया है, इसको बहुत जादा पतला ना करें, अगर आप पतला करेंगे तो गारा करने के लिए आपको उतना ही जादा इसको उबालना पड़ेगा, और यह हमारी चटनी बनके रेडी है, इसलिए मैंने आपको बताया था कि इसको हम ग्राइं कर लेंगे, और यह बहुत जल्दी गारी हो जाती है, जितना पानी आप जादा डारेंगे, उबालने में उतना ही टाइम लगेगा इ इसलिए पानी लिमिटेड ही डालें उसमें, और देखे हमारी चटनी फटाफट से बनके रेडी है, ना हमने इसमें कॉन फ्लो डाला है इसको गारा करने के लिए, ना हमने कोई मैदा डाला है, ना कुछ डाला है, यह अपने आप से ही और रेडिव गारी है, और यह अभी ठंडी होके हमारी और भी गारी हो जाएगे, तो गैस को कर देते हैं, बन और चटनी हो गए है, हमारी तयार, तो देखाना आपने कि सोट चटनी बनाना, मीठी चटनी बनाना कितना ही असान है, जटपट से बन जाती है, सिर्फ आपको समान तयार करके रखना है, और बन जा कैसी लगी आज की वीडियो आपको मुझे जरूर बताईएगा कमेंड में और ऐसी अच्छी अच्छी और आसान सी बनने वाली वीडियो देखने के लिए मेरो चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकोन दबाना ना भूलें जिससे सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप को जल्दी से जल्दी मिलेगी और आप सभी वीडियो देख पाएंगे तो चलिए मिलेंगे फिर अगली रेस्पी के साथ तब तक के लिए करते हैं बाई बाई